BPO यानी कि Business Process Outsourcing. मेरी एक बहुत बड़ी कंपनी है जिसका मैं एक पार्टीशन संभालता हूँ, मैं मैन्युफैक्चरिंग डिपार्टमेंट संभालता हूँ, लेकिन मुझे सेल्स नहीं आता, तो मैं क्या करूँगा, ऐसी कंपनी को पकड़ूंगा जिसको सेल्स अच्छे से आता है और उसको ये प्रोसेस अपना दे दूंगा कि भाई ये प्रोसेस जो है मेरा तुम संभाल लो। इसको कहा जाता है Business Process Outsourcing. मैंने अपना एक प्रोसेस, अपनी कंपनी का एक प्रोसेस निकाल कर दूसरे को दे दिया। तो सेल्स डिपार्टमेंट के अंदर उनको काम रहेगा कि भाई वो बहुत सारे लोगों को हायर करें। आपने जो देखा है कॉल सेंटर होते हैं जहाँ पर लोग हमें कॉल करते हैं कि भाई फलानी गाड़ी के बारे में आपने रिसर्च किया था या फिर आप फलाना फ़ोन ढूंढ रहे थे, हमें कॉल आ जाता है ना, तो ये BPOs होते हैं जहाँ पर कॉल सेंटर में बैठा हुआ बंदा आपकी हिस्ट्री निकाल कर आपको कॉल कर रहा होता है। इसी तरह अगर आप कभी किसी चीज़ में फंस गए, आपके फ़ोन में नेटवर्क नहीं आ रहा, तो आप कॉल करते हैं भाई वोडाफोन को या BSNL को या जियो को, जिसको भी आप कॉल करते हैं कि मुझे ये परेशानी है, तो वहाँ पर भी जो बंदा हुआ है वो किसी BPO में कॉल सेंटर में बैठ करके आपसे बात कर रहा होता है। अब वो सिस्टम में वो बंदे को नौकरी कैसे मिली? अब देखिए, अगर ये प्रोसेस किसी BPO के पास गई है तो उसमें बहुत सारी अलग अलग प्रोसेस और हो जाती है। जैसे कि सेल्स मिला है तो सेल्स के सेल्स तो हो ही गई, कस्टमर सपोर्ट भी आ जाता है, भाई किसी को कंप्लेंट हुई, आप, आपने किसी को अपना प्रोडक्ट बेचा है ऑनलाइन या जैसे भी उस बंदे को कोई प्रॉब्लम आई तो उसको सॉल्व करने के लिए भी आपको लोग बैठाने होंगे, है ना। इस तरीके से दो चार प्रोसेस हो जाती है। अब ये सारी प्रोसेस और तीन चार तरीके से चलती है। कैसे? जैसे सेल्स है तो सिर्फ सिर्फ और सिर्फ कॉल से नहीं चलेगी, वो चलेगी चैटिंग से, ईमेल से। ईमेल के थ्रू भी आप तो चीज़ें पहुंचाई जाएगी। अब एक, एक कस्टमर है तो उसको ईमेल पर भी नोटिफिकेशन आ रहा है, अगर वो कस्टमर सपोर्ट पे जा रहा है तो पहले चैट का ऑप्शन दिया जाता है। आजकल तो आप चैट भी कर सकते हैं बात करने की अपेक्षा, या फिर आप अल्टीमेटली बात भी कर सकते हैं। तो इसमें आप समझ रहे हैं कि एक BPO के अंदर बहुत सारे अलग अलग जॉब्स रहते हैं, और क्योंकि BPO में बहुत सारे लोग होते हैं तो एक एचआर डिपार्टमेंट भी इन लोगों के लिए बन जाता है, वहाँ पर भी आप नौकरी ले सकते हैं। अकॉर्डिंग टू your qualification आप जॉब ले सकते हैं। लेकिन अगर आप इनिशियल लेवल देख रहे हैं, बेसिक लेवल देख रहे हैं, तो दोस्तों टेंथ पास बंदे को भी BPOs में जॉब मिलती है। हर जगह नहीं मिलेगी, मैं आपको बता दूं। जब आप कॉल सेंटर में नौकरी के लिए जाएंगे तो बहुत जगह आपसे ट्वेल्थ एटलीस्ट मांगा जाता है, ट्वेल्थ पास आपका होना ज़रूरी होता है। और अगर आप पर्टिकुलर किसी स्ट्रीम में डिग्री होल्डर है, जैसे आपने कॉमर्स किया है या फिर आपने अकाउंटिंग पढ़ी है या फिर आपने BBA किया है, MBA किया है, तो फिर आप ह्यूमन रिसोर्स में जा सकते हैं, अकाउंटिंग वाले सिस्टम में जा सकते हैं, वो अलग चीज़ें हो जाती है। तो qualification की अगर बात करूँ, बेसिक लेवल पर BPO में जाने के लिए आपको टेंथ या ट्वेल्थ, ट्वेल्थ आप ज़्यादा अच्छे से समझ करके ट्वेल्थ की पढ़ाई करनी ज़रूरी होती है, तब आप इसके अंदर प्रवेश कर सकते हैं। रही बात skills की, तो skills पर मैं आपको लेके चलता हूँ कि क्या skills की ज़रूरत होगी जब आप इस तरीके की नौकरी कर रहे हैं। पहली चीज़, आपका कम्युनिकेशन बहुत ज़्यादा अच्छा होना चाहिए। सबसे पहली, सबसे बड़ी अर्हता होती है, सबसे बड़ी शर्त होती है कि आपका कम्युनिकेशन बहुत ज़्यादा अच्छा हो, क्योंकि क्योंकि BPO में, कॉल सेंटर में जब आप बात करेंगे किसी से, आप ज़्यादातर कॉल्स कॉल्स पर हैं या फिर आप चैट कर रहे हैं, जिस भी तरीके से आप कस्टमर से वन टू वन कर रहे हैं, ऐसे समय पर आपका कम्युनिकेशन बहुत अच्छा होना चाहिए। कम्युनिकेशन टू वे होना चाहिए, ये आपको वहाँ पर भी सिखाया जाएगा और बहुत सारे BPO में नहीं भी सिखाया जाता है, तो ये सिखाया जाएगा कि आप लिसनर भी अच्छे बने, आप सामने वाले की बात को समझ भी सकें। तो टू वे कम्युनिकेशन में आपकी प्रवीणता यहाँ पर आपको एक स्टेप ऊपर लेकर के आएगी। दूसरा है प्रॉब्लम सॉल्विंग skills. अब देखिए, आपको प्रॉब्लम से समझ में आता है कि भाई हाँ, कस्टमर सपोर्ट में मैं काम कर रहा हूँ, जब मैं कि भाई कस्टमर प्रॉब्लम लेकर आया तो सॉल्व करूँगा, ये वाली स्किल नहीं।
ये भी है, बट मेन चीज़ है प्रॉब्लम सॉल्विंग का मतलब है कि जब आप किसी को सेल कर रहे हैं उस समय भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ सकती है। सामने वाला इरिटेटेड हो सकता है, सामने वाला चिढ़ रहा होता है, या फिर वो बोल रहा है कि यार तुम बार बार कॉल कर रहे हो, या फिर उसे उसे एक पर्टिकुलर चीज़ चाहिए जिसके बारे में आप एक्सप्लेन नहीं कर पा रहे हैं। बहुत सारी अलग अलग तरीके की प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, उनसे आप किस तरीके से कोप अप कर रहे हैं, उनको कैसे आप समझ पा रहे हैं, ये स्किल आपके अंदर होनी चाहिए। आपको दिन भर में बहुत सारे कॉल से बहुत सारे लोगों से बात करनी है, ऐसे समय पर आप अपनी परेशानी को कितने अच्छे से हैंडल कर पा रहे हैं वो भी ज़रूरी है। अगला है अडॉप्टेबिलिटी। ये स्किल आपके अंदर होनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि देखिए नए नए सिस्टम इंट्रोड्यूस होते जाते हैं अलग अलग बी पी ओज़ में आप जब जाएंगे, क्योंकि जब आप एक बीपीओ में जाएंगे तो ऐसा नहीं कि आप वहाँ पर ज़िंदगी बिताने वाले हैं, आप हो सकता है स्विच भी करेंगे, या फिर हर एक कंपनी में आप देखेंगे कि अलग सिस्टम होता है। पहले के समय में रजिस्टर होते थे, आपके पास डब्बा होता था फ़ोन का, रिसीवर उठाइए, कॉल नंबर डायल कीजिए, फिर कॉल लगाइए। आजकल बी पी ओज़ में ऐसा नहीं होता, सिस्टम होते हैं, कॉल अपने आप लग जाता है, आपको सिर्फ हेलो बोलना होता है, आपके पास डेटा नहीं होता है किसी कस्टमर का, बस कॉल लग जाता है, उसके बाद आपके आपके सामने डेटा आता है, या फिर बहुत बार कॉल सामने से आता भी है। तो अडॉप्टेबिलिटी सिस्टम के साथ होनी चाहिए, फिर उससे कैसे डेटा निकाल कर बाहर के आना है। अब देखिए अडॉप्टेबिलिटी मतलब आप नई चीज़ें जल्दी से सीख सके, ये आपके अंदर एक गुण होना चाहिए। साथ ही साथ माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल शीट आपको आनी चाहिए। ज़्यादातर बी पी ओज़ कहें या ज़्यादातर हर एक चीज़ में एक्सेल शीट बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाती है। एक्सेल शीट अगर आप अच्छे तरीके से यूज़ कर पाते हैं तो आप एक बहुत ही अच्छा सिस्टम बना पाते हैं खुद के लिए। एक्सेल शीट आपको हेल्प करती है हर एक चीज़ में, इवन ऑफिस के काम तो आप कर ही रहे हैं, पर्सनली भी बहुत सारी चीज़ें आप यहाँ पर कर सकते हैं जो कि आपको एक क्लियर विजन देती है। एनालिटिकल स्किल का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एनालाइज किसको करना है, आपको अपने प्रोडक्ट को तो करना ही करना है, लेकिन सामने वाले कस्टमर को भी करना है। जब आप किसी कस्टमर के पास अप्रोच कर रहे हैं तो आपके पास बहुत छोटा समय होता है, उसकी छोटी छोटी थोड़ी थोड़ी बातों से समझ में आना होता है, समझना होता है कि भाई किस तरीके का व्यक्ति है और मैं क्या पिच कर सकता हूँ, कैसे इससे बात कर सकता हूँ। अब देखिए, क्योंकि वो तो आपसे ही बात कर रहे हैं, लेकिन आपको दिन भर में कई सारे अलग-अलग प्रकार के लोगों से बात करनी है, वो उनके अनुसार आपको बात करना आना चाहिए, उनको आप एम्पैथी दे सकें, उनसे बात कर सकें, उनको प्रोडक्ट समझा सकें, उनकी बातें समझ सकें और उस अनुसार आप बात कर सकें। ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जितना ज़्यादा एनालिटिकल स्किल आपका होगा, जितना ज़्यादा अडॉप्टेबिलिटी आपकी अच्छी होगी, उतना ज़्यादा आपके अंदर ये चीज़ आएगी और उतने अच्छे से आप रिलेशन बिल्ड कर पाएंगे। अगर किसी कस्टमर के साथ आपने रिलेशन अच्छा बिल्ड कर लिया तो फिर आप समझिए कि लॉन्ग टर्म जो है आप उनको वैल्यू देते रहेंगे, सर्विसेज देते रहेंगे, जिससे आपकी कंपनी का फ़ायदा होगा। अगली चीज़ है दोस्तों स्पीड। अगर आप स्किल की बात करोगे बीपीओज़ के लिए तो आपकी स्पीड बहुत अच्छी होनी चाहिए। ये नहीं कहूँगा कि स्पीड के चक्कर में सब ख़राब कर दो, लेकिन स्लो जब चलोगे तो बहुत तकलीफ होगी, क्योंकि आपको नंबर ऑफ टास्क करने होते हैं। और ऐसे समय पर जैसे आप एक बीपीओ में बैठे हैं तो आपको एक मिनट दो मिनट के कॉल में आपको आपके पास टाइम लिमिट होती है कि भाई आपको इस कॉल को इतने समय में रैप अप करना है, ख़त्म करना है। आप इससे ज़्यादा समय ले रहे हैं तो फिर वो एक्स्ट्रा में जुड़ रहा है। उस कॉल को जितने जल्दी आप ख़त्म करें वो ज़्यादा अच्छा होता है। आप चाहे कस्टमर सर्विस में हो या फिर सेल्स में हो, आप बहुत जल्दी आपको काम करना होता है और उस समय के अंदर आपको पूरा रिकॉर्ड भी अपने इसमें दर्ज करना होता है, आपको वो पूरा का पूरा रिकॉर्ड लेकर के फिल इन करना होता है। लेकिन अडॉप्टेबिलिटी अच्छी है तो ये काम बहुत जल्दी आप कर पाओगे। अगर आप बहुत ज़्यादा स्लो हो तो हर कॉल के बाद आपके पास बहुत समय आप, आप लोग जो डेल पीरियड जाएगा ख़राब होगा, जिसकी वजह से आपका परफॉर्मेंस ख़राब दिखाई देगा। और बहुत सारे ऑफिसेज में यहाँ पर जो आपके इंसेंटिव, जो कि बेसिक इंसेंटिव्स मिलते ही रहते हैं हर महीने, वो कट ऑफ होते हैं और आपकी सैलरी और कम हो जाती है। अगला है फ्लेक्सिबिलिटी। मैं ये नहीं कहता हूँ कि फ्लेक्सिबिलिटी होनी ही चाहिए, बट अगर ये है तो आपके पास एक सोने पे सुहागा वाली मोमेंट हो जाती है। क्योंकि देखिए कई बार ऐसा होता है एक प्रोसेस के अंदर आप काम कर रहे हैं, आप मान के चलिए वॉइस प्रोसेस में काम कर रहे हैं और नॉन वॉइस प्रोसेस में किसी की ज़रूरत पड़ रही है। ऐसे समय पर अगर आप निकल के आते हैं कि भाई नॉन वॉइस भी आप अच्छे से हैंडल कर पाएंगे, तो, तो आप आते हैं अपने सीनियर की नज़र में, जिसकी वजह से आपकी इमेज क्रिएट होना शुरू हो जाती है और आगे बढ़ने के चांसेस जो है आपके बढ़ने लग जाते हैं। चाहे वो ट्रेनर हो, चाहे आप सुपरवाइज़र बन सकें या टीम लीड बन सकें या मैनेजर के पास साथ काम करने लग जाएं, लेकिन जितना ज़्यादा प्रोसेस आप हैंडल कर पाएंगे उतना ज़्यादा एक्सपीरियंस भी आपका बढ़ेगा और उतना ज़्यादा लोगों को भी आप अट्रैक्ट करेंगे और आपके चांसेस जो है ऊपर बढ़ने के बढ़ते चले जाते हैं। बात करेंगे सैलरी की, तो बेसिक स्ट्रक्चर से अगर शुरू करूं तो आप कम से कम आठ से दस हज़ार रुपये बेसिक है। जब आप टेंथ पास करके किसी BPO में जाएंगे और एकदम फ्रेशर हैं, आपने पहले कोई भी प्रकार की जॉब नहीं की है, तो दस से बारह हज़ार रुपये, आठ से दस हज़ार रुपये आपको जो है इनिशियल पीरियड में दिया जाएगा, जिस पर आपको कहा जाएगा कि साथ में इंसेंटिव बनते हैं जो कि अलग होंगे। और बहुत सारी ऐसी सेल्स में आप देखेंगे कि इंसेंटिव सैलरी से भी ज़्यादा बन जाता है। वहीं अगर आप बात करें ट्वेल्थ बेसिस पर आप किसी नौकरी कंपनी में नौकरी ढूंढ रहे हैं और बहुत बड़ी कंपनी में आपको नौकरी मिल जाती है, फिर जिसके पास बहुत सारी प्रोसेस है ऐसी किसी कंपनी में नौकरी मिल जाती है, तो वो भी आपको कम से कम पंद्रह से बीस हज़ार रुपये, पच्चीस हज़ार रुपये तक ऑफर करेंगे। अगर आप और थोड़ा अच्छा करते हैं, लैंग्वेजेस आपके पास है, अगर आप मान के चलिए किसी ऐसे स्टेट में हैं जैसे आप महाराष्ट्र में हैं या फिर आप गुजरात में हैं, तो वहाँ की लोकल लैंग्वेज अगर आपको आती है प्लस इंग्लिश और हिंदी मिल जाती है, तो लैंग्वेज वाइज भी आपको थोड़े पैसे ज़्यादा दिए जाते हैं, क्योंकि आप लोकलाइज लोगों से भी ज़्यादा मिल सकते हैं। अब ज़रूरी नहीं कि हर जगह BPO, BPO किसी भी स्टेट में हो सकता है और पूरे इंडिया के लिए काम कर सकता है। तो अगर आप महाराष्ट्र में हैं और आपको चार लैंग्वेजेस आती है साउथ की, तो आप यहाँ पर उन चारों लैंग्वेजेस के लिए कुछ कुछ amount extra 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 हज़ार रुपये, दो हज़ार रुपये, तीन हज़ार रुपये एक्स्ट्रा पा रहे होते हैं पर लैंग्वेज, क्योंकि आप उतने सारे लोगों से लोकली उनकी लैंग्वेज में बात कर सकते हैं, जो कि एक अच्छा इंप्रेशन होता है एक कस्टमर के ऊपर कि भाई इस कंपनी में मेरी लैंग्वेज बोलने वाले लोग भी हैं जो मेरी हेल्प करने के लिए हमेशा तैयार हैं। तो वो कंपनी की इमेज की बात हो जाती है। तो ये सारी Skills आपके पास होनी चाहिए और qualification मैंने आपको बता दिया है, अलग अलग रोल्स के लिए अलग अलग qualification होता है। तो अगर ये वीडियो अच्छा लगा है, लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, कमेंट जरूर कर दीजिएगा। Thank you.